दो हजार बाइस में योगी वर्सेस आजम आजम की बहु योगी से लेंगी आजम का बदला दो हजार बाइस के रण में सिद्रा की एंट्री जी हाँ, दो हजार बाइस के यूपी के रण में एक ऐसे चेहरे के एंट्री हो गई है जिसके परिवार के साथ योगी का 36 का आकड़ा रहा है ये परिवार किसी और का नहीं बलकि समाजवादी पार्टी के नेता और रामपुर से सांसद आजम खां का परिवार है और योगी को टक कर देने कोई और नहीं बलकि आजम खां के बड़े बेटे की पत्नी सिद्रा आ रही है आजकल यूपी के चुनावी गर्यारों में ये खबर सुर्खियों में है कि सिद्रा इस बार समाजबादी पार्टी के टिकेट पर चुनावी मैदान में उतर सकती है लड़ेंगी तो जवाब में सिद्रा ने कहा था मैं हर तरह से रामपूर के लोगों की खिद्मत को तयार हूँ और अगर उनके ससुर कहेंगे तो उन्हें चुनाव लड़ने में भी कोई गुरेज नहीं है सिद्रा के चुनाव लड़ने की अठकले इसलिए भी और तेज हो गई है क्योंकि चुनाव नजदीख है और सपक एक तदावरनेता आजम खां की रिहाई अभी तक नहीं हो सकी वही सिद्रा भी काफी अक्टिव मोड में दिख रही है इसके अलावा सिद्रा के बयानों से भी ये माना ज़ा रहा है कि वो चुनावी मैदान में उतर सकती है तूसरी तरफ वो लगातार समाजवादी पार्टी के मुख्या अखलेश यादों की तारीफे करने में पीछे नहीं हट रही वो कहती है कि अखलेश यादों ने हमेशा उनके परिवार की मदद की और आज भी उनके साथ खड़े हैं ये तो जगजाहिर है कि आजम खां और अखलेश यादों का रिष्टा बहुत ही अच्छा है लेकिन पिछले कोछ दिनों के घटना करम के बाद ये अफवाहे भी जोर पकड़ रही थी कि अखलेश ने आजम और उनके परिवार से दूरी बना ली है लेकिन सिद्रा ने साफ कर दिया कि आज भी आजम खां और अखलेश के बीज सब कुछ ठीक है आपको बता दे समाजवादी पार्टी के वरिष्ट नेता आजम खां रामपुर्ष लोकसवाचेतर से सांसद हैं आजम और उनके छोटे बेटे अब्दुल्ला आजम खां पर कई मुकदमे दर्ज हैं इसी के चलते वो इस समय जेल में हैं आजम की पतली रामपुर्ष से ही शहर विधायक हैं उनके छोटे बेटे भी जनपत से विधायक हैं हाला कि दो जन्म प्रमाडपत्र के मामले में उनकी विधाई की चली गई उधर सिद्रा लगातार योगी सरकार पर हमलावर हैं और सरकार पर आरोप लगाती रहती हैं कि उनके परिवार पर बदले की राजनीती के तहट योगी आदितनात कारवाही कर रहे हैं और इस बार के चुनाव में यूपी की जन्ता आजम के साथ खड़ी है और योगी को जवाब देने का मन बढ़ा चुकी है उधर अगर चुनाव की बात की जाए तो सिद्रा अगर रामपूर से चुनाव लड़ती है तो बीजीपी को इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है क्योंकि रामपूर आजम खान का गड़ माना जाता है और बदले की कारवाही को मुद्दा बना कर सिद्रा इमोशनल कार्ड खेल सकती है और कही न कही इसी का फाइदा सिद्रा को मिल सकता है अभी तक बीजीपी ये सोच रही थी कि आजम और उनके छोटे बेटे के जेल में होने से उन्हें यहाँ जीत मिल सकती है लेकिन आजम की बहु अगर चुनावी मैदान में उतरती है तो बीजीपी को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है अब देखना दिल्चस्प होगा कि योगी आदितनात और सिद्रा की इस लडाई में जन्यता का समर्थन मिलता किसे है